नमस्कार साथियों, तो आज है सेवेंथ अगस्त 2024। बात करेंगे इस वीडियो पे कुछ इंपॉर्टेंट कंपनी की शेयर्स के बारे में जिसका आज क्वार्टर वन की रिजल्ट आउट हुआ, यानी इसका इंपैक्ट आपको कल 8 तारीख को बाजार में देखने को मिलेगा जरूर। तो दोस्तों आपको सिर्फ इतना करना है, देखिए कल जब बाजार ओपन होगा शार्प नौ बज के पंद्रह मिनट पे अपने रडार पे जरूर ऐड करके रख दीजिए ये सारे कंपनी के शेयर। आइए अब एक एक करके कंपनी यानी शेयर्स का नाम और कैसा परफॉर्म किया ये सारी कंपनी क्वार्टर वन पे आपके सामने प्रेजेंट करता हूँ। तो दोस्तों सबसे पहला जो कंपनी की नाम है बीएसई लिमिटेड यानी बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज लिमिटेड, जो कि आज शेयर क्लोजिंग दिया लगभग साढ़े तीन परसेंट ऊपर आके चौबीस सौ रुपये पे। आज दोस्तों बाजार क्लोज हो जाने के बाद कंपनी की रिजल्ट आउट हुआ। तो चलिए मैं आपको लेके चलता हूँ एनएसई की ऑफिशियल वेबसाइट में। दोस्तों आप चाहे तो एनएसई की ऑफिशियल वेबसाइट में विजिट करके खुद भी डाउनलोड करके पढ़ सकते हो, ठीक है। तो ये रिजल्ट आउट हुआ है, पहले आप देख लीजिए डेट एंड टाइम कितने बजे पे, आज चार बज के उनचास मिनट पे, ठीक है। यहाँ पे ये पीडीएफ है, इसको सिंपली डाउनलोड करना है। मेरे पास पहले से ही डाउनलोड करके रखा हूँ मैं, तो बस मैं यहाँ पे ओपन करूँगा, ठीक है। आइए, ओके, तो ओपन हो चुका है दोस्तों यहाँ पे बीएसई लिमिटेड की क्वार्टर वन की कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट। अच्छा, पहले एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आप देख लीजिए, यहाँ पे जितने भी फिगर्स है ना सारे इन लैक्स के फिगर पे है और मैं आपको करोड़ पे कन्वर्ट करके बताऊंगा ताकि आपको सुनने और समझने में एकदम ईजी लगे, आसान लगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे बहुत सारे क्वार्टरली रिजल्ट कंपनी सेंड किया। पहले हो गया ये आपका जून 2024 मतलब करेंट क्वार्टर की रिजल्ट, ये हो गया आपका लास्ट क्वार्टर मार्च क्वार्टर की रिजल्ट, और ये हो गया आपका लास्ट ईयर मतलब 2023 की जून क्वार्टर का रिजल्ट, ठीक है। तो ये तीनों क्वार्टर को एक साथ हम कंपेयर करेंगे। तो सबसे पहले आ जाते हैं कंपनी की टोटल इनकम। टोटल इनकम की बात करें, इस क्वार्टर में कंपनी का हुआ है टोटल छः सौ चौहत्तर करोड़ रुपए। ध्यान से देखिए पूरा फिगर इन लाख पे है, मैं आपको करोड़ पे कन्वर्ट करके बता रहा हूँ, ठीक है। तो टोटल 674 करोड़ की कंपनी टोटल इनकम जनरेट किया। लास्ट क्वार्टर की बात करें यही फिगर था लगभग 548 करोड़ रुपए, यानी क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे कंपनी बहुत बढ़िया ग्रोथ रखा। और खास बात यह है कि लास्ट ईयर पे मतलब जून 2023 में जहां पे बीएसई लिमिटेड की टोटल इनकम हुआ था सिर्फ और सिर्फ 271 करोड़ रुपए। तो आप अच्छे से समझ सकते हो कि मोर देन 100% की दोस्तों ग्रोथ कंपनी रखा टोटल इनकम के अंदर। अब बात करेंगे कंपनी का खर्चा यानी टोटल एक्सपेंसेस कॉस्ट कितना हुआ। यहाँ पे दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, पहले देख लीजिए आप टोटल एक्सपेंसेस। ये देखिए ऑब्वियसली कंपनी की इनकम इंक्रीज हुआ तो कंपनी की जो खर्चा है एक्सपेंसेस वो भी इंक्रीज हुआ। कितना हो चुका है बढ़ के तीन सौ सैंतालीस करोड़ रुपए। लास्ट ईयर में ऑब्वियसली कंपनी की इनकम भी काफ़ी लो था, है ना, तो एक सौ तिहत्तर करोड़ से बढ़ के तीन सौ सैंतालीस करोड़ रुपए हुआ। बट यहाँ पे अच्छी बात यह है कि कंपनी की जो एक्सपेंसेस कॉस्ट है लास्ट क्वार्टर पे ज़रा याद करके देखिए इनकम हमने देखा था काफ़ी कम था, बट एक्सपेंसेस काफ़ी ज़्यादा था। मतलब कंपनी की एक तरफ क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे इनकम इतना ज़्यादा बढ़ने के बावजूद भी एक्सपेंसेस खर्चा काफ़ी कम हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, ये सबसे बड़ी पॉइंट है। पर उसके बावजूद भी अगर आप देखेंगे ना कंपनी की जो नेट प्रॉफिट मतलब सारे टैक्स वगैरह बनने के बाद जो भी कुछ बचता है उसे हम बोलते हैं नेट प्रॉफिट। नेट प्रॉफिट हुआ है दो करोड़ रुपए। दोस्तों यहाँ पे कुछ ट्विस्ट एंड टर्न्स है, पहले आप अच्छे से समझ लीजिए, ठीक है, यहाँ पे समझना बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो देखिए लास्ट क्वार्टर की बात करें कंपनी की ऑब्वियसली नेट प्रॉफिट काफ़ी लो था 106 करोड़, तो बहुत बढ़िया ग्रोथ तब यहाँ पे रखा है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे ऑलमोस्ट ढाई गुना के आसपास हो चुका है। बट लास्ट ईयर की बात करें दोस्तों, आपके दिमाग में ये तो सवाल आया होगा कि भाई साहब इनकम इतना ज़बरदस्त ग्रो किया, 100% की ग्रोथ, एक्सपेंसेस चलो ठीक है इनकम के साथ साथ बढ़ा है, बट स्टिल प्रॉफिट के अंदर इतना गिरावट कैसे हो गया, 440 करोड़ से सीधा गिर के 264। तो दोस्तों यहाँ पे एक्चुअली ट्विस्ट है। ट्विस्ट क्या है पहले आप देख लीजिए। कंपनी की प्रॉफिट बिफोर टैक्स, मतलब टैक्स देने के पहले, ठीक है, जो प्रॉफिट होता है उसे हम बोलते हैं प्रॉफिट बिफोर टैक्स। वहां पे अगर आप देखेंगे ना कंपनी की प्रॉफिट बिफोर टैक्स कितना, सिर्फ 97 करोड़, बल्कि इस क्वार्टर में कितना 326 करोड़। तो आप समझ सकते हो प्रॉफिट बिफोर टैक्स तब सब कुछ सही था, एकदम बढ़िया ग्रोथ, बढ़िया जंप, सब कुछ सही था। बट कंपनी दोस्तों एक्चुअली लास्ट ईयर पे एक्सेप्शनल आइटम जिसे हम बोलते हैं अदर्स इनकम, अदर्स इनकम के थ्रू 406 करोड़ की इनकम जनरेट किया था और ये दोस्तों ऐड हो चुका था लास्ट ईयर पे, जून 2023 की बात है, और जिसके चलते कंपनी की जो नेट प्रॉफिट है लास्ट ईयर पे इतना ह्यूज आपको दिख रहा है। तो होपफुली दोस्तों क्लियर हो चुके कि कंपनी की जो नेट प्रॉफिट है भले उसमें गिरावट हुआ बट वो था एक्सेप्शनल आइटम ऐड होने के बाद, बट प्रॉफिट बिफोर टैक्स की बात करें ह्यूज दोस्तों ग्रोथ हमें देखने को मिला। बाकी दोस्तों आपको कैसा लगा बीएसई की रिजल्ट प्लीज कमेंट करके बताइए, और आपको क्या लगता है कि कल 8 तारीख को इसका इंपैक्ट आपको बाजार में कैसे देखने को मिलेगा। आशा रखता हूं कि देखिए मार्केट अगर इस चीज़ को पॉजिटिवली लेगा तो पॉजिटिवली रिस्पॉन्स होगा, अदरवाइज देखिए शेयर में थोड़ा सा करेक्शन हो सकता है, बट ओवरऑल बात करें अच्छी कंपनी, अच्छा ग्रोथ दोस्तों यहाँ पे कंपनी रखा। अच्छा दूसरा हम बात करेंगे एक और केमिकल सेक्टर की कंपनी बालाजी एमाइंस लिमिटेड। आज दोस्तों शेयर साढ़े चार परसेंट की मूवमेंट दिया, तो क्या दोस्तों कल इसमें ऐसा ही मूवमेंट रहेगा या फिर से यहाँ से गिरावट होगा? आइए मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए इसका भी रिजल्ट आज बाजार क्लोज हो जाने के बाद चार बज के तिरपन मिनट पे आउट हुआ। पहले आप देख लीजिए कंपनी रिजल्ट, ये भी मैं डाउनलोड करके पढ़ रहा था एक्चुअली। तो कंपनी की रिजल्ट रिजल्ट ये देखिए ओपन हो चुका है। तो ध्यान से देखिए यहाँ पे भी जितने भी नंबर्स हैं, मुझे मैं नहीं मालूम ये लोग भाई बैलेंस शीट में लैक्स में क्यों यूज़ होता है। चलो ठीक है, छोटे लेवल की बैलेंस शीट है, लैक्स में आ, करते हैं, बट यहाँ पे बड़े बैलेंस शीट है, आई थिंक करोड़ में करना चाहिए ताकि जो हमारे जो पढ़ रहा है उनको भी थोड़ा आसान हो जाए, है ना। तो मैं आपको यहाँ पे करोड़ पे कन्वर्ट करके बताऊँ बताऊँगा, ठीक है, सिंपली। तो कंपनी की इनकम की बात करें, देखिए लास्ट ईयर पे था कितना, ये लास्ट ईयर, ठीक है, लास्ट ईयर में कितना था, चार सौ उनसत्तर करोड़ रुपए। इस बार दोस्तों ओ ड्रॉप हुआ तीन सौ बिरानवे करोड़ रुपए। Even quarter on quarter base पे भी दोस्तों ड्रॉप हुआ 422 करोड़ से सीधा गिर के तीन सौ बिरानवे। यानी ओवरऑल बात करें कंपनी दोस्तों बोथ सेगमेंट पे फॉल कर गया, मतलब ईयरली भी क्वार्टरली भी इनकम में ड्रॉप हुआ। अब चलिए देख लेते हैं क्या यहाँ पे प्रॉफिट पीरियड मतलब जो नेट प्रॉफिट है वहाँ पे भी ऐसा ही हाल है। तो देखिए इस क्वार्टर की बात करें कंपनी की जो नेट प्रॉफिट हुआ सिर्फ 45 करोड़ रुपए। इसमें देखिए यहाँ पे कंफ्यूज मत होना, मैं 45 करोड़ बोल रहा हूँ करोड़ की फिगर पे, क्योंकि ये लैक्स की फिगर पे मेंशन है, ठीक है। लास्ट क्वार्टर में कितना प्रॉफिट हुआ था कंपनी को? 72 करोड़। लास्ट ईयर में कितना हुआ था? 67 करोड़। तो मतलब अगर देखा जाए कि कंपनी की ओवरऑल परफॉर्मेंस दोस्तों काफ़ी ख़राब हुआ, मतलब एक तरफ कंपनी की इनकम गिरा, दूसरी तरफ प्रॉफिट गिरा, काफ़ी हद तक गिरा, मतलब बहत्तर करोड़, पैंतालीस करोड़, सड़सठ करोड़, पैंतालीस करोड़, मतलब अंतर बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो देखिए हो सकता है कि कल बालाजी अमाइंस की शेयर में एक अच्छा खासा आपको करेक्शन दिखाई दे सकता है, आशा रखता हूँ, मतलब ऐसा होना चाहिए अब, क्योंकि देखिए कंपनी रिजल्ट खराब हुआ तो अब इसलिए गिरावट होना ही चाहिए, ठीक है। अच्छा नेक्स्ट दोस्तों हम बात करेंगे एक और इंपॉर्टेंट कंपनी जिसको बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ इस क्वार्टर में, क्वार्टर वन पे, जिसका नाम है Aditya Birla fashion and retail limited. आज उस पे जाने पे पहले मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहता हूँ। देखिए आज ना N H P C limited, N H P C limited का रिजल्ट आउट होने वाला है। लास्ट टाइम मैं जब ट्रैक कर रहा था, मैं आपको एक बार दिखाना चाहता हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हो बीएसई ऑफिशियल वेबसाइट में विजिट करके यहाँ पे आप देख सकते हो लास्ट जो नोटिस आया वो छः तारीख, मतलब येस्टरडे का, मतलब आज दोस्तों इसका रिजल्ट अभी तक आउट नहीं हुआ। और आप सभी को मैं रिक्वेस्ट करूँगा दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, कंपनी की रिजल्ट होपफुली मेरे हिसाब से आठ नौ बजे के आसपास आ जाएगा। जब भी आ जाएगा तुरंत मैं आपको वीडियो के साथ शेयर कर दूंगा, इवन इंडिविजुअल वीडियो आएगा nhpc के ऊपर, ठीक है, देखना मत भूलना। Okay, back to the point, Aditya Birla fashion, चलिए देख लेते हैं कितना नुकसान हुआ। ऑब्वियसली यहाँ पे मैं थंबनेल पे भी मेंशन किया, पहले आप देख लीजिए कंपनी की ओवरऑल परफॉर्मेंस। तो यहाँ पे दोस्तों आपको दिखेगा, ये देखिए जून 2023 मतलब लास्ट ईयर पे कंपनी की इनकम हुआ था तीन हज़ार एक सौ छियानवे करोड़, बहुत शानदार। और इस बार बात करें ग्रो करें कितना, तीन हज़ार चार सौ अट्ठाईस करोड़, बहुत अच्छी बात है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे भी एक म्यूटेड ग्रोथ देखने को मिला, तीन हज़ार चार सौ सात करोड़ से बढ़ के तीन हज़ार चार सौ अट्ठाईस करोड़ पे पहुंच चुका है। मार्जिन दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो नौ परसेंट से इंक्रीज होकर दस परसेंट हुआ, इवन आठ परसेंट से बढ़ के दस परसेंट हुआ। अभी तक तो देखिए सब कुछ सही दिख रहा है, बट कंपनी को दोस्तों इस बार काफ़ी ज़्यादा नुकसान का फेस करना पड़ा, सामना करना पड़ा। लास्ट ईयर पे यहाँ पे कंपनी को लॉस हुआ था कितना, 162 करोड़ की लॉस, मतलब एक सौ बासठ करोड़ की लॉस। इस बार देखिए लॉस और ज़्यादा ब्रॉड हो चुका है, वाइड हो चुका है, 215 करोड़ की नुकसान हुआ कंपनी को। तो क्योंकि देखिए कंपनी की परफॉर्मेंस ख़राब हुआ तो होना तो चाहिए गिरावट। अब देखिए कभी-कभी ऐसा भी हो जाता है कि कंपनी की परफॉर्मेंस एकदम वाहियात होने के बावजूद भी, एकदम खराब बेकार परफॉर्म होने के बावजूद भी कभी चल जाता है, ये वो एक्सेप्शन है, उसको हम नहीं पकड़ेंगे, ठीक है। बट नॉर्मल सिनेरियो पे अगर हम बात करें, खराब रिजल्ट मतलब गिरावट होना चाहिए। जैसे कि आज आपने देखा होगा एक शेयर है फ्यूजन माइक्रो फाइनेंस नाम करके, और आप लोगों ने देखा होगा कि कल कंपनी को मतलब इतने क्वार्टर बाद आई थिंक कि जब से ये बाजार में लिस्ट हुआ तब से लेकर अभी तक कभी नुकसान नहीं हुआ, कंपनी को नुकसान हुआ था कल, आज 20% की लोअर सर्किट लग गया। बहुत लोग मुझे पूछ रहा था कि सर फ्यूजन में क्या हुआ था, एक्चुअली इसमें 20% की लोअर सर्किट इसीलिए लगा, ठीक है। इसके बारे में हम आगे वीडियो में चर्चा करेंगे, आप देखते जाइए।
लास्ट एंड आखिरी जो कंपनी है इस वीडियो की, पिडिलाइट इंडस्ट्री। ऐसा नहीं कि देखिए सारी कंपनी का रिजल्ट खराब हुआ, पिडिलाइट इंडस्ट्री ये भी केमिकल सेक्टर की कंपनी है, इवन केमिकल सेक्टर की मार्केट लीडर टॉप कंपनी है, है ना। आज शेयर क्लोजिंग दिया तीन परसेंट ऊपर आके तीन हज़ार एक सौ चौवन रुपये पे। आज दोस्तों कंपनी के रिजल्ट आउट हुआ और इसका रिजल्ट दोस्तों मैं कहूँगा अभी तक का बेस्ट रिजल्ट। मतलब यहाँ पे देखिए अभी तक मैं तीन कंपनी के रिजल्ट डिस्कस कर चुका हूँ, nhpc का तो फिलहाल आउट नहीं हुआ, जब भी आउट होगा शेयर करूंगा, ठीक है। आशा रखता हूँ nhpc का रिजल्ट भी इस बार बहुत अच्छा होगा, because quarter one quarter two बहुत अच्छा होता है। बट पिडिलाइट का रिजल्ट दोस्तों अभी तक का बेस्ट रिजल्ट मुझे लगा। पहले आप देख लीजिए जून 2023 की बात करें, लास्ट ईयर पे कंपनी की टोटल इनकम था तीन हज़ार दो सौ पचहत्तर करोड़ रुपए, बहुत शानदार। इस बार हमें एक म्यूटेड ग्रोथ देखने को मिला, कोई बहुत ज़्यादा ग्रोथ नहीं, एक म्यूटेड ग्रोथ, ठीक है, तीन हज़ार तीन सौ पचानवे करोड़ का, वेरी गुड। और लास्ट क्वार्टर की बात करें दो हज़ार नौ सौ दो करोड़ से बढ़ के तीन हज़ार तीन सौ पचानवे करोड़ पे पहुंच चुका है। ओवरऑल बात करें एक अच्छा ग्रोथ कंपनी रखा, बहुत अच्छी बात है। मार्जिन दोस्तों इस बार बहुत अच्छा ग्रो किया, ये बेस्ट पार्ट है, मुझे ये सबसे बढ़िया लगा, बिकॉज कंपनी अपने आप जो एक्सपेंसेस है, खर्चा, उसको बहुत अच्छे से मैनेज किया, जिसके चलते आप देख सकते हो 22% से सीधा बढ़ के 24% हुआ और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे 20% से इंक्रीज होके 24% हो चुका है। तो आप समझ सकते हो कंपनी की इनकम इंक्रीज हुआ, कंपनी की मार्जिन ग्रो किया और जिसके चलते कंपनी की जो चार सौ चौहत्तर करोड़ की प्रॉफिट हुआ था लास्ट ईयर पे, वो इस बार बढ़ के 571 करोड़ प्रॉफिट में बदल चुका है, मतलब इंक्रीज हो चुका है। बहुत अच्छा ग्रोथ रखा। Even quarter on quarter base पे भी एक बहुत बढ़िया ग्रोथ रखा, 304 करोड़ से बढ़ के पाँच सौ पचहत्तर, इकहत्तर करोड़, सॉरी पाँच सौ इकहत्तर करोड़ की प्रॉफिट कंपनी जनरेट किया। अभी तक आप देख सकते हो best ever profit company generate किया इस क्वार्टर में। तो आशा रखता हूँ कि पिडिलाइट इंडस्ट्री की शेयर में कल भी एक बहुत अच्छा मूवमेंट आपको दिखाई दे सकता है, ठीक है। और बाकी दोस्तों भूलना मत, nhpc के रिजल्ट इस चैनल पर आपको मिल जाएगा। इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।